वेलकम पूंप्न्स टेखनोजी मैं हूँ आपप कर आपटीचर और देख रहा है इंप्न्स टेखनोजी बाय दुर準 गेश सब्धित्शल यह जो लेक्चर है वो है जावा के ओपरेटर्स के उपर last class में मने जावा कि operators को देखा था की operator क्या होता है और क्या करता है कैसे task perform करता है क्यों वो operator है यह अगर operator के बारे में थोड़ा सा और जानना है तो आप पीशे के lecture में जाओ और operators पढ़ो तो उसमें आप कुप मिलेगा किकी आप .. श्रीमेटिक और एस्टाइमेंट पढ़ेंगो और भी ऑपरेटर पीछे हम पढ़ें आज के लैक्चे में हम पढ़ने जा रहे हैं वह हमारा लॉजिकल अपरेटर एंड कंडिशिनल अपरेटर एंड रिलेश्चनल अपरेटर का थोड़ा बहुत अबर्वीव रिलेश्चनल भी थोड़ा बूसा साथ में रहेगां तो a logical operator हम पड़ते है logical operator क्या होता है ते लिंखते हम हम और ऑर Souक्ना को पहला है हमारा and, दूसरा है or, दीसरा है not. And or not, यह तीन logical operator है, And जो है, इसका मतलब हमता है and, यानि कि अगर दो conditions है, and लगेगा A and B, दो conditions हैं, वहाँ पर हम and का इस्तेमाल करेंगे, सबोज कि मुझसे किसी ने कहा कि एक मार्कर दे दो और एक पैन दे दो यानि आपसे भी किसी ने कहा आपके फादर ने कहा कि एक मार्कर दे दो और एक पैन दे दो आपने सिर्फ उनको मार्कर दिया है पैन नहीं दिया तो सटिस्पाइड नहीं होगे कि उन्होंने मार्कर और तब पैं दोनों मागा थे आप हो सकता है कि पैंन करते हैं के लोग का स्तमाल करते हैं तो हमें दोनों के दोनों यानि कि दोनों ऑप這個 को करना होगा यानि होगा तब वह सबस्छाइब होगा तो मैंने का टुट स्टेबल देखते हैं गब जलता है तो यहां पर यहां इस्तमाल करेंगे A and B अगर A 1 है और B 0 है तो ये क्या हो जाएगा मर कर मिला पहल नहीं मिला तो ये 0 not satisfied ये 0 है ये 1 है not satisfied ये दोनों 0 है जरूरी है not satisfied लेकिन ये दोनों 1 है दोनों मिल गया तो ये क्या हो जाएगा satisfied हो जाएगा यानि true हो जाएगा तो and सिर्फ एक ही case में true होता है जब दोनों ही condition true होता है और उनको logical क्यों कहते हैं logical मतलब कि अगर यहाँ one है sorry zero है तो यह automatically जान जाएगा कि यह condition वो false हो गई है यह भी zero तो false हो गई है that's why हम logical कहते है logical and इसमें अगर दोनों अपरेंड अगर true हैं तो यह जो है वो automatically true हो जाएगा next हमारे पास है और operator इसली को मैं और मैं convert करता हूं और operator के लिए हम pipe symbol का इस्तिमाल करते हैं इसका pipe symbol का इस्तिमाल करते हैं यहां all कर देते हैं यानि अगर आपके बापा ने कहा है कि pen ले आओ या और pen लाओ और marker लाओ यानि कि इसमें से कोई एक भी उनको मिल जाएगा तो वो चलेगा यानि यह one है और यह zero है यानि pen मिला है और marker नहीं मिला तो भी यह true हो जाएगा satisfied होगा is case में भी to satisfy होगा सिर्फ वो एक case में satisfied नहीं होगा जब वो दोनों conditions क्या हो जाएगी zero हो जाएगी यानि और में सिर्फ एक condition जो है वो fail करती है जब दोनों के दोनों हमारे operations zero हो जाते हैं नेक्स्ट है हमारे पास not operator, not operator में अगर x और not x, not operator को exclamation से बनाते हैं not operator, अगर x 1 है तो यह 0 हो जाएगा और यह 0 है तो यह 1 हो जाएगा, तो यह था हमारा logical operator जो की logics को implement करता है, logics को check करता है, नेक्स्ट हमारे पास एक operator है, जिसका नाम है relational operator, क्या है relational operator, तो हम relational operator देखेंगे, फिलहाल, relational operator, relation identify कराते हैं, यह relations को बताते हैं, तो क्या होते हैं relational operator देखते हैं, relational, relational में होता है आपका greater than, greater than equals to, less than, less than equals to, equals to, and not equals to, greater than हमेशा चेक करता है कि condition क्या true है या false है, यानि a equals to, far a equals to 10, and b equals to 2, क्या a बड़ा है b से, अगर बड़ा है, तो यह true हो जाएगा, ऐसे लिए a बड़ा है, या बराबर है b के, तो बड़ा है, लेकिन बराबर नहीं है, c equals to 10, क्या a बड़ा है, यह बराबर है ck बड़ा तो नहीं है लेकन c है क्या a less है bk क्या a b से छोटा है नहीं यह false हो जाएका एसे ही A less than or equals to C, तो यहां पर A छोटा तो नहीं है C से, लेकिन जो C के equal है, तो यह क्या हो जाएगा, यह भी तिखली सारे lectures जो है, आपको पीशे में जाएंगे, रिलेश्टनल के तो तो यहां पर देखिए, तो यह जो है A C से छोटा नहीं है, लेकिन बराबर है, that's why यह भी यह जाएगा, A equal equals to, A equal equals to C, क्या A equal है C के, Yes A C के equal है, that's why यह क्या हो जाएगा, A not equals to B, एकदम सही है, क्योंकि A B के equal हैं यह, that's why यह true हो जाएगा, A equal not equals to C, A C के equal है, यह condition जो लिखी हुई है, यह गलत है, तो यह है हमारा logical operator, और logical operator क्या करता है, लोजिक को जिससे मैंने मताया चीक करता है इन में से यह उपरेटर है हम एक छोटा जो है प्रोग्राम करेंगे तो हम प्रोग्राम करेंगे logical and relational को मिला कि यानि कि मैं एक प्रोग्राम करूंगा जिसमें ये चेक करूंगा कि क्या जिसमें बताऊंगा कि क्या expression कैसे लिखते हैं यानि कि मुझे लिखना है देखना है A equals to 2 B equals to 3 and C equals to 5 देखना है इसमें से बड़ा कौन है या A और B में ही मुझे चेक करना बड़ा कौन है तो मैं लिखूंगा A greater than B अगर A greater than B है तो A का output दिखा दे otherwise क्या करें तो B का output दिखा दे clear हैं तो इसलिए हम इस्तमाल पर the relational का अगर 3 है हमारे पास variable A equals to 2 B equals to 3 and C equals to 5 और चेक करना कौन सा greatest है तो A greater than B and A greater than C यहनि A बड़ा होगा B से और A बड़ा होगा C से तो A बड़ा है ठीक है otherwise B को चेक करेंगे फिर C को चेक करेंगे वैसे यह छोड़ा सा example जो था वो मैं कल implement करूंगा कल इसे चलाया जाएगा आज के लिए इतना ही है आप देखते ही हमारे साथ बने रही है हम Java के प्रोग्राम को implement करते रहेंगे थोड़ा तोबा प्रोग्राम करते रहेंगे और प्रोग्राम प्राक्टिकल करते रहेंगे थैंक्स पर वोच्छिंग बग्बाइ